हेलो स्टूडेंट्स, आप सबको आज welcome करता हूं how to conquer CSIR NET mathematical sciences exam. उन सब स्टूडेंट्स के लिए स्टूडेंट जो प्रिपेयर कर रहे हैं दिसंबर 2022 के लिए, उन सब के लिए how to prepare, what is the strategy, कौन एलिजिबल है, क्या कोर्स कंटेंट है और क्या हमारी कट ऑफ है, उन सब पे बातें करेंगे और कैसे आप अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं ALPHA PLUS के साथ। यस स्टूडेंट्स, ALPHA PLUS के साथ। सबसे पहले मैं स्टूडेंट्स बात करना चाहूंगा किस तरह का कंपटीशन लेवल है हमारा। लगभग पचपन हजार बच्चा हर साल एग्जाम दे रहा है स्टूडेंट्स, हर पचपन हजार बच्चा हर अटेम्प्ट में, इतना सारा बच्चा Mathematical Science का एग्जाम दे रहा है स्टूडेंट्स। उसमें से सिर्फ पास परसेंटेज क्या है स्टूडेंट, थ्री टू फाइव परसेंट। बहुत कंपटीशन है, बहुत ज्यादा कंपटीशन है। अगर आपको पहली बार में क्रैक करना है तो कुछ बातों का तो ध्यान देना ही होगा स्टूडेंट्स। आपको सबसे पहले आपको ये चूज करना होगा, सबसे पहले किस टीचर से आपको पढ़ना है, कौन टीचर आपको आपकी मंजिल तक लेके जा सकता है। अब यहां मैं बात करना चाहूंगा स्टूडेंट्स, दो तरह के टीचर्स हैं, टीचर ए और टीचर बी। टीचर ए जो कि एक ब्रांड है मार्केट में, बहुत दिनों से पढ़ा रहे हैं, सालों से अच्छा पढ़ाते हैं बहुत, लेकिन बहुत आपके साथ बहुत मेहनत नहीं करते, बहुत सिंसियर नहीं है, बहुत स्ट्रिक्ट नहीं है, आपके टेस्ट नहीं, मॉड्यूल चेक्स नहीं करते, आपको क्विजेज नहीं देते हैं, लेकिन वो अच्छा पढ़ाते हैं। ये टीचर ए हैं। और टीचर बी हैं जो आपको अच्छा पढ़ाते हैं पर साथ साथ वो बहुत स्ट्रिक्ट हैं, डिसिप्लिन्ड हैं, आपको टेस्ट देते हैं, असाइनमेंट देते हैं और एग्जाम के लास्ट डे तक आपके साथ उतनी ही मेहनत करते हैं जितनी मेहनत आप करते हैं। जो लास्ट डे तक भी आपके साथ टिके रहते हैं वो टीचर हैं बी। आप खुद ही सोचिए दोनों में से रिजल्ट किसका अच्छा आएगा। ऑफ कोर्स टीचर बी का आएगा स्टूडेंट्स। एज ए टीचर का जहां पढ़ने पढ़ाने का तरीका होता है, पढ़ने पढ़ाने का तरीके से क्या मतलब है स्टूडेंट, काफी बार हमने देखा है बच्चे एक दो महीने तक बेसिक कॉन्सेप्ट्स कर रहे हैं, वो एग्जाम लेवल के क्वेश्चंस कर ही नहीं पा रहे हैं। अगर आपको कोई भी टीचर एक या दो महीने तक थ्योरी करा रहा है और आप एग्जाम लेवल के क्वेश्चंस क्रैक नहीं कर पा रहे हैं स्टूडेंट्स, आप बिल्कुल क्रॉस मार दें उस पर, हंड्रेड परसेंट मेरी तरफ से क्रॉस है उस पर। उस टीचर को सिलेक्ट करें जो आपको दो से तीन क्लास में <clears throat> एग्जाम लेवल के क्वेश्चंस क्रैक करने में हेल्प करे। आप एग्जाम लेवल के क्वेश्चंस क्रैक करना स्टार्ट कर दें। So every class should be a challenge. आप इंतजार करें क्लासेस का और आपको टेस्ट देने में मजा आने लगे तो then your preparation is started. तो स्टूडेंट सबसे पहले अपनी इस तैयारी में चूज करना है आपको एक बेहतर टीचर जो कि आपको ALPHA PLUS के साथ मिल सकता है और आप ALPHA PLUS की क्लासेस करेंगे तो आपको सब कुछ मिलेगा। अब लेकिन ये बात तो सर आपने कह दी कि टीचर बेहतर है, अब इसके बाद आपको सुनना है कैसे आप प्रिपेयर कर सकते हैं, कौन स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं। साथ में स्टूडेंट्स एक बात का खास ध्यान रखे जाए, no confusion only clarity, no confusion only clarity of the concept. ये हमारा पंच लाइन है स्टूडेंट्स। तो सोच लो हमारी पंच लाइन ही ऐसी है कि कहीं पे भी ऐसा कोई कॉन्सेप्ट हम नहीं छोड़ते हैं जिसमें क्लैरिटी ना हो, 100% क्लैरिटी के साथ पढ़ाया जाता है। अब स्टूडेंट्स, आज का एजेंडा क्या है हमारा, हम एजेंडे से स्टार्ट करते हैं। हमारा एजेंडा है स्टार्ट एलिजिबिलिटी, कौन-कौन एलिजिबल है, क्या सिलेबस है, एग्जाम पैटर्न, कट ऑफ और ये CSIR NET 2022 के बारे में बताऊंगा। दूसरा, preparation strategy students, how to crack CSIR NET mathematical science, yes पहले अटेम्प्ट में कैसे क्रैक करें, tips and tricks from the experts to prepare for mathematical science और Mathematical Science एक्सपर्ट फैकल्टी से आपको मिलवाएंगे स्टूडेंट्स, और क्या फीचर्स हैं हमारे हाइब्रिड क्लासेस के ALPHA PLUS के, वो सब भी आपको बताए जाएंगे। तो ये सारा एजेंडा है स्टूडेंट्स आज की सेशन का। तो सबसे पहले चलिए चलते हैं एलिजिबिलिटी पे स्टूडेंट्स। ज्यादातर स्टूडेंट्स को एलिजिबिलिटी पता है। सबसे पहले बात करते हैं एज लिमिट पे। एज लिमिट 28 साल से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, लेकिन अगर कोई कैंडिडेट एस सी एस टी है या प्रिविलेज्ड है तो वहां पर 3 से 5 साल का उसको रिलैक्सेशन है, but there is no minimum age limit students. तो ये तो सबसे पहले क्लियर हो गया। अगर आपकी उम्र 28 साल से ज़्यादा है तो आप एलिजिबल नहीं हैं स्टूडेंट्स, लेकिन अगर आपके पास कैटेगरी है S C S T O B C, 3 साल तक का या 3 से 5 साल तक का आपको ग्रेस है, but there is no minimum age limit. तो एज लिमिट के बारे में पूरी क्लैरिटी है। कौन कौन एलिजिबल है स्टूडेंट्स? ऑफ कोर्स अगर आप Mathematical Science से प्रिपेयर कर रहे हैं तो आपने मैथमेटिक्स पढ़ा होना चाहिए, काफी अपने कॉलेज में, बीटेक में, बीएससी में, एमएससी में पढ़ा होना चाहिए और उसके बाद ही प्रिपेयर कर सकते हैं, और आपके अच्छे मार्क्स भी होने चाहिए उसके अंदर, लगभग 55% मार्क्स आपको होने चाहिए। तो बेसिक एलिजिबिलिटी आपको सबको पता है, डिटेल में आप पढ़ सकते हैं इसको एलिजिबिलिटी को आप, ठीक है। और जो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं, अपनी मास्टर स्टार्ट कर चुके हैं, वो बच्चे सब इसके लिए एलिजिबल हैं। अब एग्जाम पैटर्न पे बात करते हैं स्टूडेंट्स, ये बहुत अच्छा है। अभी फिलहाल तो मैं इसके बारे में ओवरव्यू देता हूं। टोटल एग्जाम्स में आपको 60 क्वेश्चंस, अ, अटेम्प्ट करने होते हैं 120 में से। हाँ जी, 120 क्वेश्चंस में से आपको 60 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। First, the entire paper is divided into part A, B and C. So part A is common, it's general part, it's for everyone, it has general aptitude, it has probability statistics, it has mathematics problems. B and C is pure mathematics and statistics, both the parts are covered here students. Mathematics का पूरा portion, pure part, applied part सब covered है, and statistics का भी pure and applied part इसके अंदर कवर्ड होता है आपका स्टूडेंट्स। नेगेटिव मार्किंग है, yes, in in section A and B there is a negative marking of 0.5 and 0.75। लेकिन सबसे अच्छी बात स्टूडेंट्स, मैथमेटिक्स वाले बच्चों के लिए section A is always an advantageous such a section, क्योंकि इसमें मैथमेटिक्स का ही पोर्शन आता है ज्यादातर आपके पास। यस, तो एग्जाम पैटर्न इस तरह का है और ये आपका सिलेबस है स्टूडेंट्स। मैंने सिलेबस को यूनिट्स में डिवाइड किया है। पहली यूनिट का नाम दिया है मैंने कंपलसरी पार्ट, जिसमें रियल एनालिसिस और लीनियर अलजेब्रा है स्टूडेंट्स। दूसरे को मैंने प्योर पार्ट नाम दिया है, complex analysis, modal algebra and topology. Yes, metric spaces भी है इसके अंदर, रिंग्स, ग्रुप्स, ये सब है इसके अंदर बेटा, वेक्टर स्पेसेस।
अप्लाइड पार्ट के अंदर OD PD numerical analysis calculation various class mechanics, ये सब टॉपिक हैं बेटा ओडी और पीडी इसके साथ अप्लाइड के अंदर जो कि बच्चों के फेवरेट पोर्शन होता है नॉर्मली। और स्टैटिस्टिक्स, यस स्टूडेंट्स, ये हमारा यूएसपी है। हम आपको पूरा स्टैटिस्टिक्स, जो स्टूडेंट स्टैटिस्टिक्स से करना चाहते हैं या ग्रेजुएशन के में जिनके पास मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स दोनों ही थे स्टूडेंट्स, उन बच्चों के लिए स्टैटिस्टिक्स भी बड़ा एडवांटेजेस है। ये जो सिर्फ पार्ट है आपका मैथमेटिकल स्टैटिस्टिक्स वाला, ये पोर्शन लगभग सबने ग्रेजुएशन में पढ़ा होता है स्टूडेंट्स। इस पोर्शन की मदद से आप लोग आसानी से आप लोग आसानी से अपने स्कोर को 120 प्लस ले जा सकते हैं with this portion. Yes students, जिन बच्चों को प्योर पार्ट में बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड नहीं होता। खैर ये सिलेबस की बात थी स्टूडेंट्स, ये सिलेबस है हमारा, ये सारे टॉपिक्स आपको मेंशन कर दिए, आप देख सकते हैं यहाँ पर। अब बात करते हैं कट ऑफ की, ये बहुत जानना बहुत जरूरी है। तो स्टूडेंट्स जैसे जैसे लेवल बढ़ता जा रहा है, आप देखिए 17, 18, 19, 20, मुझे 21, 22 भी डालना था पर कंक्रीट नहीं मिल रहा था, तो कोई बात नहीं, कोई एक एग्जाम हुआ है सिर्फ। पर फिर भी आप देखें कि कट ऑफ बढ़ते जा रही है, लेवल ऑफ एंट्रेंस बढ़ता जा रहा है, 102 और 114 इस तरह से आ गई है। तो कहने का मतलब आपको नेट के लिए 100 मार्क्स चाहिए, ये मान के चलें, और 115 मार्क्स चाहिए आपको जेआरएफ के लिए। बड़ा सिंपल सी बात है, 100 मार्क्स एंड 115, ये आपका, आपका टारगेट 125, 140 होना चाहिए, तब ये जाके अचीव होगा बेटा। हम्म, तो कट ऑफ ये मैंने सबके लिए बताई है बेटा, E W S general, E W S, O B C, S C, S T, सबके लिए कट ऑफ है for all the attempts, right. तो कट ऑफ का ध्यान सिर्फ इस बात के लिए ध्यान देना था, ये परसेंटेज वाइज है बेटा। अगर हम बात करें Mathematical Science की तो 44.325% मार्क्स चाहिए। For other categories it is approximately 25 to 40 के बीच में है। This is percentage wise for the lecturership. कितने स्टूडेंट्स ने अपीयर किया, कितने ने रजिस्टर किया, ये डेटा है स्टूडेंट्स हमारे पास सभी कोर्सेज का। हम स्पेशली फोकस कर रहे हैं Mathematical Science पे। लगभग 2021 के अंदर 40,000 बच्चों ने, अ, रजिस्टर किया, लेकिन एग्जाम अपीयर किया 30,000 ने, है ना। फिर रजिस्टर और अपीयर दोनों का दिखा रखा आपको, कितने बच्चों ने रजिस्टर किया और कितनों ने अपीयर किया एग्जाम के लिए। तो जो अपीयर करते हैं वही पास करेंगे of course. <laughs> Unit wise important topics, ये, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है सर स्टूडेंट्स कि यूनिट वाइज क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिन पे आप ध्यान दीजिए। तो स्टूडेंट्स यहां से अब हमारी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी स्टार्ट होती है। अब सबसे पहला पोर्शन है स्टूडेंट्स ए, सेक्शन ए, जो कि मैथमेटिक्स के बच्चों को आराम से वहां पर कोई भी मैथमेटिक्स का बच्चा आराम से 6 से 8 क्वेश्चन तो बड़े इजीली निकाल लेता है। अगर थोड़ा सा एफर्ट करे तो 10 क्वेश्चन भी निकाल सकता है वहां पर आराम से, बिना नेगेटिव मार्किंग किए। तो सेक्शन ए के बारे में बात नहीं करते, बी सी के बारे में बात करते हैं स्टूडेंट्स।
सेक्शन बी का यूनिट वन जिसको मैंने कंपलसरी पार्ट बोला था स्टूडेंट्स, वो 65 मार्क्स का है। यहाँ पर देखिए आप, ये 65 मार्क्स का है रियल एनालिसिस। बेटा आपका जो रियल एनालिसिस है पूरा का पूरा वो 65 मार्क्स, छोड़ना बनता ही नहीं है। और सबने सोचा होगा, पढ़ा होगा कॉलेज में, कैसे पढ़ा है मुझे नहीं पता। लोग कहते हैं कि ये एनालिसिस थ्योरी है, मुझे तो पहली बार जब कॉलेज गया तो सबने बोला थ्योरी है। मुझे सच बताऊं, मेरे तीन साल के तजुर्बे के बाद ये पता है कि वो थ्योरी नहीं है, वही तो न्यूमेरिकल है असली, वही तो असली कंटेंट है जो पढ़ने वाला है आपके पास। तो ये थ्योरी नहीं है प्लीज, आपको किसी ने गलत तरीके से पढ़ा है या गलत पढ़ा है। आपका ये रियल एनालिसिस बिल्कुल न्यूमेरिकल है और बहुत मजा आता है इसको करने में, क्वेश्चंस बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं, बहुत लॉजिकल होते हैं। तो ये तो कंपलसरी पार्ट है। और linear algebra again approximately 55 marks, तो लगभग स्टूडेंट्स मैं आपको बात करूं 120 मार्क्स का ये कंटेंट है। 120 मार्क्स का सिर्फ ये कंटेंट कंपलसरी पार्ट जिसको बोला है, जिसके बिना आपका गुजारा ही नहीं है, आपको करना तो है ही। तो ये 120 मार्क्स सबसे पहले करना चाहिए। जनरली जो बच्चे CSIR NET की तैयारी कर रहे हैं उन्होंने किसी न किसी एंट्रेंस की तैयारी की होती है, मास्टर्स के लिए भी, किसी ने IIT-JAM की तैयारी की है, किसी ने D U M S C entrance, किसी ने C U SAT, N B H M, किसी की तैयारी तो की है सबने। तो जिसकी भी तैयारी की है उसमें ये दोनों टॉपिक जरूर पढ़े होंगे, चाहे वो मैथमेटिक्स का स्टूडेंट हो चाहे वो स्टैटिस्टिक्स का स्टूडेंट हो। तो ये टॉपिक आपका बहुत स्ट्रॉन्ग करना है। यहां पर आपको एक बेस्ट टीचर चाहिए जो आपको ये 120 मार्क्स आपकी झोली में डालने में कामयाब हो। वो टीचर आपको यहां पर चाहिए जहां पर गलती का कोई स्कोप ना हो और क्लियर, मैंने कहा ना, no confusion, only clarity, clarity of concepts. यहां पर आपको टीचर की बहुत ज्यादा जरूरत है और ये सबसे अच्छा है, सबसे स्कोरिंग है यहां पर। ये बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की स्टूडेंट्स, जिसको हम बोलते हैं प्योर पार्ट। अगर आपका ये कंपलसरी वाला पार्ट में जिसका बहुत अच्छा होल्ड है, मैं चाहूंगा कि वो बच्चा प्योर पार्ट की तरफ भी जाए और यहां पर भी कुछ मार्क्स अच्छे से अर्जित कर सकता है आराम से इन पोर्शन में भी। जैसे कि कॉम्प्लेक्स एनालिसिस के आपको पता ही है कुछ फिक्स टॉपिक्स हैं, यहां से तो क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, यहां से क्वेश्चन आएंगे आएंगे। टॉपिक्स हमने दिए हैं, ये फिक्स टॉपिक्स हैं जहां से, जैसे मॉडर्न अलजेब्रा में 35 टू 40 मार्क्स का आ रहा है, यहां भी, यहां भी 35 टू 40 मार्क्स का। लेकिन ये क्वेश्चन टॉपिक्स हैं जहां से क्वेश्चन हमेशा आता ही आता है। टॉपिक्स देखिए, यहां से क्वेश्चन हमेशा आएगा ही आएगा। तो इसलिए अगर ये सिलेक्टिव टॉपिक्स भी आप कर लेते हैं, आपको नॉलेज है, तो भी आप अच्छे से यहां पर स्कोर कर सकते हैं। तो लगभग मान के चले ये 70 मार्क्स के आसपास है, 70 टू 80 मार्क्स का ये सेक्शन है प्योर। लेकिन प्योर प्लीज यहां पर स्टैचुरी वार्निंग है मेरी, वही बच्चे प्योर में आए जिन्होंने ग्रेजुएशन के अंदर, ग्रेजुएशन के अंदर ग्रेजुएशन में BSc honours mathematics honours mathematics किया है और वो एमएससी मैथ्स कर रहे हैं, एमएससी मैथमेटिक्स कर रहे हैं, तो वही बच्चे इस पोर्शन को अच्छे से करने की कोशिश करें, क्योंकि उनका एक बेस बना होता है, उसके ऊपर उनको ग्रो करना है, तो वो कर पाएंगे इस चीज़ को। इसके अलावा अगर कोई बच्चा कहता है सर मैंने तो बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स नहीं किया और एमएससी मैथ्स मैं कर रहा हूँ, लेकिन मैंने किसी और बीएससी फिजिकल साइंस किया था या कुछ और कोर्स किया था जहाँ पर मैथ्स भी था, स्टैट्स भी था, इस तरह से किया था, तो उन बच्चों को मैं सलाह दूंगा ये पोर्शन में ज़्यादा घुसने की ज़रूरत नहीं है उनको। इसकी जगह पे इसकी जगह पे वो टारगेट करें स्टूडेंट्स ये वाला पोर्शन, जो उनको मज़ा भी आएगा करने में। और ये अप्लाइड पार्ट है students, applied part students favourite, ये स्टूडेंट्स का फेवरेट पार्ट होता है बेटा, स्टूडेंट जोन बोलते हैं हम लोग इसको। तो स्टूडेंट चाहता है मैक्सिमम मैं यहां से स्कोर करूं। आप देखिए 55 टू 60 मैं कह रहा हूं, ये मैंने मिनिमम साइड लिया है 55 टू 60 मार्क्स, तो मतलब 120 वहां पर है, 60 यहां पर है, लगभग 180 मार्क्स का पेपर आपका 200 में से इन दो पोर्शन से क्रैक कर सकते हैं आप लोग। हाँ जी बेटा, 200 में से 180 मार्क्स, क्योंकि आपका सेक्शन ए तो मैंने छेड़ा ही नहीं ना अभी, सेक्शन ए तो अलग छोड़ दिया, वो तो 20-30 मार्क्स अलग छोड़ दिया मैंने, ये तो सेक्शन ए और बी की बात हो रही है, वहां भी तो कुछ स्कोर करोगे। तो स्टूडेंट्स आपको कंपलसरी पार्ट करना ही करना है, दूसरा और ये अप्लाइड पार्ट है स्टूडेंट, इसमें मजा आएगा आपको क्वेश्चन करने में। हाँ, कुछ टॉपिक्स हैं जहां पर आप शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चन आता ही आता है, जैसे टॉपिक्स दिए हुए हैं, heart and wave equation, variation of parameters, complementary functions, Sturm Liouville theorem, और ऐसे और भी टॉपिक्स के अंदर डिटेल्ड है जहां से क्वेश्चन हर बार आते ही आते हैं स्टूडेंट्स। वो आपको आपको टीचर्स क्लास में एक एक चीज डिटेल में बताएंगे स्टूडेंट्स। यस, ये अप्लाइड पार्ट है। अब उन बच्चों के लिए जो बच्चे स्टैटिस्टिक्स को मेजर लेना चाहते हैं वो तो खुश हो जाएं बिल्कुल, because Alpha Plus is the only institute who is providing coaching for the statistics portion as well. ऐसे बच्चे भी हैं जिन्होंने मास्टर्स में एडमिशन लिया है मैथमेटिक्स में या स्टैटिस्टिक्स में, जिन्होंने ग्रेजुएशन में मैथ्स स्टैट्स दोनों ही पढ़े हैं, उनके लिए कंपलसरी पार्ट, अप्लाइड पार्ट और प्रोबेबिलिटी स्टैट्स, बस सोने पे सुहागा वाली बात, मतलब इससे बेस्ट कुछ नहीं हो सकता। ये सारे के सारे टॉपिक स्टूडेंट्स आप लोगों ने अपनी ग्रेजुएशन में पढ़े हुए हैं, इनमें से काफी सारे शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चंस आते हैं। और यहां पर भी कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं स्टोकास्टिक प्रोसेस, जहां पर मार्कोव चेन्स है, लीनियर मॉडल्स है आपके पास, मल्टीपल रिग्रेशन है, डिजाइन थ्योरी है, जहां से भी डायरेक्ट एक दो क्वेश्चन तो हर बार सिंपल होता है। बताया ए पीरियोडिक, पीरियोडिक क्या है इसके अंदर बताना, टू स्टेट मार्कोव है, स्टेशनरी है क्या, ये तो बहुत छोटी छोटी चीजें हैं जो आराम से पूछी जाती हैं और हर बार आती ही आती हैं एग्जाम में। तो वो टॉपिक्स करके भी आप अपने स्कोर को बढ़ाया जा सकता है। तो इसके लिए लेकिन एक अच्छी प्लानिंग की बहुत जरूरत है स्टूडेंट्स। बैठ के पहले अपनी स्ट्रेंथ पे काम करना और अपनी वीकनेसेस पे काम करना है सबसे पहले। अगर आपको पता है कि आपकी स्ट्रेंथ स्टैटिस्टिक्स आपने कभी पढ़ा है स्टूडेंट्स, तो पढ़ा है तो उसको अपनी स्ट्रेंथ बनाओ और उस क्लासेस में उसको इनकलकेट करो। ये स्टूडेंट्स, मैंने कुछ आपके लिए बुक्स सजेस्ट कर रहे हैं बेटा, हमारी फैकल्टीज के द्वारा लिखे गई हैं। क्या रियल एनालिसिस के लिए कौन कौन सी बुक है? ज़्यादातर ये बुक सब अपने कॉलेज में पढ़ाई में पढ़ी है आपने, बाटल शेपर्ड ग्रेजुएशन में पढ़ी है, एस के मापा पढ़ी है, बाकी S L Gupta and N R Gupta और टॉमी एम एपोस्टल ये आपने मास्टर्स में या ग्रेजुएशन में पढ़ी होंगी कहीं ना कहीं। और ये बुक है विवेकानंद सर की, ये विवेकानंद सर की बुक भी है यहाँ पर, लेकिन ये बुक जो है बिगनर्स के लिए नहीं है। जो बच्चे कॉन्सेप्ट्स को सीखना चाहते हैं बिल्कुल फ्रेशर एज ए मतलब कि भाई सर मुझे दोबारा से एनालिसिस पढ़ना है, तो उन बच्चों के लिए ये बुक नहीं है। ये उन्हीं के लिए जो क्रैक करना चाहते हैं, जिनको एंट्रेंस एग्जाम्स के क्वेश्चंस करने हैं, उनको मेथड सीखने हैं, काउंटर एग्जाम्पल सीखने हैं, ये बुक उन स्टूडेंट्स के लिए है। वह फिलहाल ये बुक अभी अवेलेबल नहीं है मार्केट में, आउट ऑफ स्टॉक है। इसका नेक्स्ट लॉट आने वाला है प्रिंट होकर के स्टूडेंट्स, तो नेक्स्ट लॉट के लिए आप इसको हाँ जरूर ऑर्डर कर सकते हैं अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या Alpha Plus की वेबसाइट से। आप कहीं से भी ऑर्डर कर सकते हैं, या फिर आपको अपने लोकल बुक स्टोर पे भी मिल जाएगी ये बुक्स। दूसरा आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट्स, बात करते हैं मॉडर्न अलजेब्रा की और लीनियर अलजेब्रा की। Students, modern algebra, linear algebra के अंदर ये टॉपिक्स है, सॉरी बुक्स हैं ये, recommended books by our faculty. Contemporary abstract algebra by Joseph Galian, Galian सबने पढ़ी है, खन्ना भांबड़ी सबने पढ़ी है, और रामजी लाल हैं, ये भी अच्छी बुक है। और यहाँ पर ग्रुप थ्योरी की विवेक सर की बुक है, again this is for entrance exam, almost 800 plus objective type solve problems हैं from CSIR NET, GATE and JAM के बच्चों के सारे क्वेश्चंस इसके अंदर सॉल्व हैं बच्चों, और ये आपको सॉल्यूशन भी बहुत अच्छे से दिए हुए हैं इसके अंदर। फिर से मैं कहूँगा ये बिगिनर्स के लिए नहीं है, ये उनके लिए है जिनको नॉलेज है, कॉन्सेप्चुअल थोड़ी सी क्लैरिटी है, तभी वो उन सॉल्यूशंस के ऑप्शंस को समझ पाएंगे। This is again a very demanding book, लेकिन ये स्टॉक में अवेलेबल है अमेजॉन, फ्लिपकार्ट या Alpha Plus पे कहीं पे भी ऑर्डर कर सकते हैं। You will get the maximum discount if you contact Alpha Plus. बाकी अमेजॉन, फ्लिपकार्ट पे भी है। रही बात लीनियर अलजेब्रा, लीनियर अलजेब्रा में ये बुक्स हैं स्टूडेंट्स, आप देख लीजिए लीनियर अलजेब्रा की बुक्स कौन कौन सी हैं, और इसमें भी विवेकानंद सर की बुक कमिंग है within this, uh, two, within one और टू मंथ्स ये आ जाएगी मार्केट में। और विवेकानंद सर बहुत टाइम लेते हैं अपनी बुक लिखने के लिए, क्योंकि जनरली, uh, वो अपने खुद के सॉल्यूशंस बहुत अच्छे से डालना चाहते हैं, जिससे कि बच्चा घर पे बैठ के ऐसे पढ़े जैसे कोई टीचर पढ़ा रहा है उसको। अगर वो बुक से करेगा तो इतना अच्छा उसको मजा आएगा। काफ़ी सारे टीचर्स भी इन बुक्स को ऑर्डर करते हैं स्टूडेंट्स। तो ये रिकमेंडेड बुक्स हैं आपकी for modern algebra and linear algebra. फिर ये complex analysis, topology and function analysis की बुक्स हैं स्टूडेंट्स। ये सारी बुक्स आप नोट कर सकते हैं, इनके पीडीएफ कॉपी अपने पास सेव कर सकते हैं। ये रिकमेंडेड बुक्स हैं आपके लिए।
ये बुक्स हैं स्टैटिस्टिक्स के स्टूडेंट्स के लिए बेटा, स्टैटिस्टिक्स के स्टूडेंट्स इन बुक्स को रिकमेंड कर सकते हैं। और यहाँ पर मेरी बुक आती है probability and mathematics statistics by Manish Malik, और अभी मेरे मॉड्यूल्स भी आ रहे हैं, ये ऑलरेडी मार्केट में अवेलेबल हैं और फ्लिपकार्ट और अमेजोन पे मिल जाएंगे ये बुक्स भी आपको। अगेन ये बुक्स में बहुत सारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे, हजारों सॉल्व सॉल्व प्रैक्टिस क्वेश्चंस मिलेंगे और बिल्कुल नए क्वेश्चंस मिलेंगे बहुत सारे यहाँ पर आपको, बहुत सारे नए। बात करते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट, अब कैसे हम स्ट्रेटेजाइज करें, कैसे अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करें स्टूडेंट्स। राइट टाइम इज आपके कॉलेज के एग्जाम चल रहे हैं अभी नॉर्मली दिल्ली यूनिवर्सिटी में। The moment your exams are finished, first week of June से स्टूडेंट्स, फर्स्ट वीक ऑफ जून से हमारे बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं स्टूडेंट्स। तो उन बैचेस के लिए ज्वाइन करें और क्या स्ट्रेटजी रखें। सबसे पहला काम student, identify and prepare important units. सबसे पहले वो यूनिट्स पे टारगेट करना है स्टूडेंट्स जो आपकी वीक पॉइंट्स हैं, उनको आइडेंटिफाई करना है। आपके पास बहुत सारे टॉपिक्स हैं, से टेन टॉपिक्स हैं, आप सारे नहीं कर सकते बेटा। हंड्रेड पेजेस पढ़ के भी सौ नंबर आते हैं और साठ पेज पढ़ के भी सौ नंबर आते हैं। तो साठ पेज पढ़ें और हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस से पढ़ें, ये आपकी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए एग्जाम के अंदर। दूसरा, जहां पर आपके पास मल्टीपल आंसर्स हैं किसी भी क्वेश्चंस के, वहां पर आपको काउंटर एग्जांपल्स की प्रैक्टिस करनी होगी कि मैं कैसे काउंटर एग्जांपल दे सकता हूं, ये मेरी पहली स्ट्रेटजी होगी। और किस किस सेक्शन को मुझे कितना टाइम देना है, कैसे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, this is also part of this preparation strategy. तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हमने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आइडेंटिफाई करेंगे, उन टॉपिक्स में कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी करेंगे। जैसे टीचर वो टॉपिक कंप्लीट करता है, आपको देखना है कि पास्ट ईयर के क्वेश्चंस आप कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, और उनके डाउट्स आपको लेने हैं। डिफिकल्ट टॉपिक्स को सेग्रीगेट कर लेना है आप लोगों को वहां पर, है ना। और हर साल कैसा लेवल बढ़ रहा है उस पर हमें काम करना पड़ेगा स्टूडेंट्स। यस, हमें सबसे पहली बात स्टूडेंट्स, ये सारे एफर्ट्स आपको करने हैं। हमारा काम है आपको उन टॉपिक्स की कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी देना और आपको ढेर सारी प्रैक्टिस कराना, ये हमारा काम है। लेकिन आपको करना है जो काम, वो आप ही कर सकते हैं, वो मैं नहीं करूंगा। प्रैक्टिस तो आप ही करेंगे, क्वेश्चंस आपको लगाने होंगे। अगर स्टूडेंट्स मान लीजिए आप जून से तैयारी शुरू कर रहे हैं और अगस्त तक आपका कोर्स कंप्लीट, जून जुलाई अगस्त, लेट से लेट मिड सितंबर ले लीजिए, आपका कंटेंट लगभग इतना कंप्लीट हो जाना चाहिए कि आप CSIR NET में आराम से सौ से डेढ़ सौ मार्क्स का पेपर कर पा रहे हो, राइट। उसके बाद आपको डेली डेली लगभग पचास पचास क्वेश्चन लगाने होंगे CSIR NET के, प्रैक्टिस करने होंगे। क्वेश्चन लगाने और टेस्ट करने से ही सारा पर्पज आपका सॉल्व होगा।
जितनी ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे उतना ही है। रिविजन नोट्स, यस स्टूडेंट, जब हम आपको पढ़ाते हैं तो हम आपको कहते हैं मैथमेटिक्स के बच्चे हो तो तीन कलर के पेन लेके बैठो, रेड, ब्लू एंड ब्लैक। आप ब्लैक से क्वेश्चन लिखते हैं, ब्लू से सॉल्यूशन करते हैं, रेड से हाईलाइट करते हैं कि ये इंपॉर्टेंट बात मुझे याद रखनी है। इसको बोलते हैं फ्लैश कार्ड्स। ये आपके फ्लैश कार्ड्स रेडी हो जाते हैं स्टूडेंट्स हमारे साथ, और लास्ट मोमेंट पे फ्लैश कार्ड्स ही आपको देखने होते हैं। Daily revision of previous topic, yes student, जो पिछली क्लास में पढ़ाया जाता है हम लोग पहले उसको क्लास में आके पूछते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग फायरिंग राउंड। उस राउंड के अंदर हम वो सारे क्वेश्चंस आपसे पूछते हैं। जो बच्चा जवाब नहीं देता, थोड़ा सा उसको लगता है कि मैं पढ़ के नहीं आया हूँ, तो एग्री करता है, वो अगली बार पढ़ के आए। और स्टूडेंट्स ये बात मान लीजिए, पढ़ना तो पड़ेगा ही, आपको एफर्ट्स करने पड़ेंगे अगर आपको फर्स्ट अटेम्प्ट में क्रैक करना है। ये बहुत बड़ी कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत सिंपल तरीका है। टॉपिक जो करो बहुत अच्छे से करो, no confusion, only clarity. Yes, paper का ट्रेंड अंडरस्टैंड करने में फैकल्टी आपकी बहुत मदद करती है। क्वेश्चन को किस किस तरीके से पूछा जा सकता है, ट्रेंड कैसे इंक्रीज कर रहा है, डिफिकल्टी लेवल कैसे बढ़ रहा है एग्जाम्स का, वो आपको पता ही है, डिफिकल्टी लेवल बढ़ता ही जा रहा है। तो डिफिकल्टी लेवल बढ़ रहा है तो इसका मतलब कि आपको तैयारी और जम के करनी है यहाँ पर। हाँ जी, पूरा फोकस्ड होके करनी है। तो सबसे पहले मैंने आपको कहा था कि सिर्फ उस टीचर पे भरोसा करें जो आपको दूसरी या तीसरी क्लास में ही एग्जाम लेवल के क्वेश्चन करने लायक बना दे। मतलब आपको क्लास में क्वेश्चन दिया, आप कर पाए उसको, गलत करें, हो सकता है कई बार गलत आंसर आ जाए आपका, हो सकता है क्योंकि अभी तो स्टार्ट बिगिनिंग की है सिर्फ आपने अभी, लेकिन आप उसको इनिशिएट कर पाए। कई बार तो बच्चे इनिशिएट ही नहीं कर पाते दो दो महीने की तैयारी में भी, दो दो महीने से पढ़ रहे हैं लेकिन कोई क्वेश्चन इनिशिएट नहीं कर पा रहे, तो दिस इज रियली बैड। ये था स्टूडेंट्स इन टॉपिक पे बात हमने की। बात करते हैं स्टूडेंट्स फिर आगे हमारे कोर्सेज की। ये फैकल्टी मनीष मलिक मेरा नाम है स्टूडेंट्स, मुझे 18 साल का तजुर्बा है IIT-JAM, MSc entrance, CSIR-NET की पढ़ाई के लिए। We are the only institute with the most trusted brand in Delhi for mathematics honors coaching and MSc maths coaching. Then we enter into the IIT-JAM MSc entrance and we give flying results. बहुत अच्छे रिजल्ट्स हमने दिए और अब हम CSIR-NET की तैयारी करा रहे हैं आप लोगों को, और we pioneered actuarial science in India as well. बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं पढ़ाते, लेकिन जो पढ़ाते हैं तसल्ली से पढ़ाते हैं। ये है विवेकानंद, जिनको बच्चे, बच्चों ने डेजिग्नेशन दिया गॉड ऑफ मैथमेटिक्स। ये बच्चों के साथ जान लगाते हैं, बहुत मेहनत करते हैं पढ़ाने में। 18 साल का तजुर्बा है, खुद की बुक्स हैं इनकी, और ये वो रिसर्च बुक्स हैं। आप बुक्स भी देखेंगे तो उनका लेवल है बुक्स का। यस, तो विवेकानंद सर, इनके साथ आप तैयारी करेंगे।
हमारे ALPHA PLUS आपको ऑफर करता है हाइब्रिड क्लासेस बेटा, ऑफलाइन ऑनलाइन सब चलती हैं एक साथ साथ। हमारी स्टडी मॉड्यूल्स मिलेंगे, weekly test, monthly test, flash card जो हम क्लास के वक्त रेडी कराते हैं आपको, वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे आपको रिवाइज करने के लिए, मॉक टेस्ट सीरीज है हमारी जो हमारे खुद के पोर्टल पे होती है टेस्ट सीरीज आपकी। हाँ जी, ALPHA PLUS का पोर्टल है जहां पर टेस्ट सीरीज होती है और आपको आपका रिजल्ट मिलता है विद एक्सप्लेनेशन की किस पोर्शन में आपने कितना अच्छा स्कोर किया है, सेक्शन ए बी सी में कैसा कैसे किया है, किसमें अच्छा परफॉर्म किया, किसमें नहीं, कौन सा सब्जेक्ट आपका स्ट्रॉन्ग है, कौन सा वीक है, इस तरह का एनालिसिस भी मिलता है आपको हमारे टेस्ट सीरीज के अंदर। So students, we are going to start our CSIR NET batch from the June, first week of June. हमारी फीस है 45,000 और डिस्काउंटेड फीस है 30,000 स्टूडेंट्स। 30,000 फीस है फॉर दो स्टूडेंट्स जो ऑफलाइन की तैयारी करेंगे। यस, जो ऑनलाइन करेंगे स्टूडेंट्स वो बायजूस पे हमें ज्वाइन कर सकते हैं। बायजूस पे हम ऑनलाइन क्लासेस लेते हैं, ALPHA PLUS में ऑफलाइन और वीडियो देते हैं आपको, रिकॉर्डेड क्लासेस भी देते हैं। मतलब जो क्लास हम पढ़ा रहे होते हैं ऑफलाइन में वही क्लास रिकॉर्ड भी हो रही होती है साथ में। यस, वही क्लास आपको मिलती है, इसलिए उसको हाइब्रिड मॉडल बोला गया बेटा। हाँ जी, फीस 30,000 है। फर्स्ट वीक से हमारे बैचेस स्टार्ट हैं। इंटरेस्टेड स्टूडेंट्स प्लीज एनरोल कराएं अपने आप को और अपनी बेहतर तैयारी के लिए एक बार हाँ मौका दें विवेकानंद सर और मनीष सर को आपके अंदर का बेस्ट आउटपुट निकालने के लिए। और इस बात के लिए मैं आपको स्टूडेंट्स विश करना चाहूंगा आपके फ्यूचर एंडेवर के लिए कि best of luck for your future and we are starting our batches from the first week of June. First week of June से बैच स्टार्ट कर रहे हैं। Please come and join our classes. So thank you very much students, thank you very much.